जो लोग कहते हैं कि आज़ादी के 78 साल बाद भी जातिवाद खत्म हो चुका है, वो ज़रा उत्तर प्रदेश की इन तस्वीरों को उठाकर देखें, दिल दहल जाएगा, रोंगटे खड़े हो जाएंगे, रूह कांप जाएगी। सोचिए किस तरीके से जातिवाद जो है वो अपनी चरम सीमा पर है। जातिवाद के आधार पर लोगों को लगातार किस तरीके से मारा जा रहा है, पीटा जा रहा है, यहाँ तक कि मानसिक रूप से अब इतना प्रताड़ित किया जाता है कि अब उनको सरेआम मरने के लिए मजबूर कर दिया जाता है। सोचिए वो कौन लोग हैं जो नहीं चाहते हैं कि जातिवाद खत्म हो, वो कौन लोग हैं जो नहीं चाहते हैं कि इस देश में जातीय जनगणना हो, पता तो चले कि किस जाति के लोग कितनी मलाई खा रहे हैं, किन लोगों को ज्यादा सुविधाएं मिल रही हैं। सोचिए किस तरीके से उत्तर प्रदेश में लॉ एंड ऑर्डर की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं। बाबा का बुलडोजर, बात बात पर बाबा का बुलडोजर चल जाता है। न्याय के लिए बाबा जो है वो बुलडोजर चला देते हैं, लोगों के मकान गिरा देते हैं। लेकिन सोचिए जातिवाद और जातिवादियों का अभी तक कोई इलाज नहीं कर पाए। देश के प्रधानमंत्री कहते हैं कि विकसित भारत बनाना चाहते हैं, विकसित भारत बाद में बनाइएगा, पहले उन्हीं के राज्यों की बात करें जहां बीजेपी की सरकार है, वहां पर दलित, पिछड़े, आदिवासी, यहां तक ही अल्पसंख्यकों की हालत बदतर होती जा रही है। आप लगातार देखेंगे कि मुसलमानों की लिंचिंग की जाती है, दलितों को पीटा जाता है, ओबीसी समाज के लोगों को किस तरीके से प्रताड़ित किया जाता है जाति आधार पर, और किस तस्वीर की बात करते हैं। होर्डिंग बैनर पर कौन सा उत्तर प्रदेश दिखाया जाता है जिसमें उत्तर प्रदेश समृद्ध, सबसे ज्यादा सर्वश्रेष्ठ राज्य का खिताब से नवाजा जाता है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ कहते हैं कि उत्तर प्रदेश को अपराध मुक्त बनाना है, लेकिन सोचिए जातिवाद की जो जड़ें हैं वो इतनी मजबूत हैं कि आप एसपी डीएम भी बन जाइए तो भी जातिवाद अपना पीछा नहीं छोड़ती। और बची कुची कसर इस देश में जातिवादी टीवी अखबार में बैठे मनुवादी पत्रकार करते हैं। यही बात अगर हम बोल दें तो वो लोग हमें गाली गलौज करते हैं, हमें मारने की धमकी देते हैं, हमारे चैनलों को डिमोनेटाइज करने की धमकी देते हैं। सोचिए ये जातिवाद जो है वो किस तरीके से हमारे आसपास पनप रहा है कि आप अगर बहुजन समाज से आते हैं, आप S T, S C, O B C हैं, तो ना आप पत्रकार बन सकते हैं, ना अपने लिए आवाज़ उठा सकते हैं, ना कोई बिजनेसमैन बन सकते हैं, ना एस पी डी एम बन सकते हैं। और इस देश में किस तरीके से मंत्रालयों के सचिव और महासचिव डायरेक्टर बनाए जाते हैं ये तो सबको पता है। इनफैक्ट सुप्रीम कोर्ट के जजों की भर्ती तक कोलेजियम सिस्टम से होती है। सोचिए किस तरीके से जातिवाद जो है वो इतना लगातार उसकी जड़ें इतनी मजबूत होती जा रही हैं कि आज़ादी के 78 साल बाद भी सामंतवादी, मनुवादी, जातिवादी लोग अपनी गलती मानने के लिए तैयार नहीं है। कमज़ोर को किस तरीके से प्रताड़ित किया जाता है, जिस तरीके से उत्तर प्रदेश में इंदल पटेल को मारा गया, ये पूरी योगी सरकार की व्यवस्था की धज्जियां उड़ा रहा है। मोदी सरकार के लॉ एंड ऑर्डर को फेल करते हुए दिखाई दे रहा है। सोचिए, उत्तर प्रदेश की मैं आपको खबरें बता रही हूँ, उत्तर प्रदेश में जातीय हिंसा बंद क्यों नहीं होती है? मुसलमान हो तो धर्म के नाम पर आपको प्रताड़ित किया जाएगा, अगर S T S C O B C हो तो जाति आधार पर आपका मानसिक शारीरिक शोषण किया जाएगा। और इस पर ना टीवी अखबार आपकी खबरें दिखाना ज़रूरी समझेगा और ना ही सत्ता में बैठे सत्ताधारी। सोचिए, चुनाव आता है तो सबके जुबान पर S T S C O B C, S T S C O B C, उसके बाद किसी को नहीं पड़ी है, चाहे वो जानवरों से भी बदतर स्थिति में अपना जीवन जी रहे हो या मरे मारे जा रहे हो, इस पर कोई सरकार में बैठा व्यक्ति एक्शन नहीं लेता है। उत्तर प्रदेश में जातीय हिंसा बंद होनी चाहिए। भारत के सबसे बड़े प्रदेश में इस तरह का कुकृत्य लगातार हो रहा है जो कहीं से बर्दाश्त करने लायक नहीं। आखिर इन लोगों को हिम्मत कहाँ से आती है? दोषियों पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए। हैशटैग इंदल पटेल को न्याय दो। तो सोचिए किस तरीके से सामंतवादी जातिवादी लोगों ने एक इंदल पटेल ओबीसी समाज से आने वाले व्यक्ति को जिंदा जला दिया। सुनकर अजीब नहीं लगता आप लोगों को? जातिवादी मनुवादी लोगों को जो बात बात पर हम लोगों को गाली देकर हमें जलील करते हैं, जरा वो खुद की अंतरात्मा से पूछें कि आज़ादी के 78 साल बाद भी हम लोग किन पिछड़ी हुई गुलामी की जंजीरों में जी रहे हैं और किस तरीके से हम मानवता को शर्मसार करते हैं, किस तरीके से हम मानवता की धज्जियां उड़ाते हैं, क्यों अपनी करतूतों को हम सुधारने की कोशिश नहीं करते। दुनिया चांद पर जा रही है, तमाम देश तरक्की कर चुके हैं, विकसित देश भी आगे बढ़ने की लगातार कगार पर है। हमारा देश जो है वो जातिवाद के आधार पे अभी भी भेदभाव कर रहा है, जाति आधार पर लोगों को मार रहा है, पीट रहा है, जाति आधार पर लोगों को मरने के लिए मजबूर कर दिया जा रहा है। लेकिन बाबा का बुलडोजर सिर्फ उन तमाम लोगों पर चलेगा जब आरोपी कोई दलित हो, जब आरोपी कोई मुसलमान हो, जब आरोपी कोई किसी S T S C O B C category से आता हो। सोचिए किस तरीके से जातिवाद और जातिवादियों की हिम्मत बढ़ती जा रही है। सवाल सिर्फ इतना सा है कि गुड्डू ठाकुर के घर बुलडोजर चलेगा, गुड्डू ठाकुर और उसके सहयोगी गुंडों का इनकाउंटर होगा, इंदल पटेल का संपूर्ण इलाज सरकारी खर्चे पर और 50 लाख की आर्थिक सहायता दी जाएगी। तो सोचिए एक गुड्डू ठाकुर नाम के व्यक्ति ने कैसे इंदल पटेल को जिंदा जला दिया, सुनने में रोंगटे खड़े हो जाते हैं। ये खबर ऐसी है कि हम तस्वीरें आपको यूट्यूब की गाइडलाइन की वजह से नहीं दिखा सकते। सोचिए किस ओर जा रहा है देश, किस ओर लेकर जा रहे हैं हम, कैसे समृद्धि की बात कर दें, कैसे विकास की बात कर दें, कैसे विकसित देश की बात कर दें, जब उत्तर प्रदेश जैसे राज्य में, सोचिए भारत का वो प्रदेश जो सबसे बड़ा राज्य माना जाता है, उसमें जातिवाद अपनी चरम सीमा पर है। जातिवाद को खत्म करने के लिए सरकार कोई भी काम नहीं करती है, लेकिन जाति आधार पर वोट बैंक की राजनीति करने के लिए तमाम तरीके से आपको पंगु बनाकर आपको वोट डालने के लिए मजबूर कर दिया जाता है। अगर आप संपन्न परिवार से हैं तो आपको ईडी का डर बिठाया जाएगा, आपके ऊपर जांच बिठाई जाएगी। अगर आप गलती से पत्रकार भी हैं तो आपके चैनलों को और आपकी कलम की ताकत को, आपकी रीढ़ की हड्डी को कमजोर कर दिया जाएगा, ताकि आप जातिवादी, मनुवादी, ब्राह्मणवादी लोगों से सवाल ना पूछ पाओ। अरे अधिकारों की बात करना तुमको जातिवाद लगता है। सोचिए, जातिवाद तो वो लोग करते हैं जो कहते हैं कि आज़ादी के 75 साल बाद जातिवाद कहाँ है। सोचिए, शर्म आनी चाहिए ऐसे लोगों को। कैसे इंदल पटेल को जला दिया जाता है जिंदा, कैसे मनीषा वाल्मीकि का बलात्कार कर दिया जाता है, कैसे इंद्र मेघवाल को मार दिया जाता है, कैसे बच्चों की हत्या कर दी जाती है, कैसे घोड़ी चढ़ने से रोका जाता है, कैसे मूछ रखने से रोका जाता है। अगर हम अच्छा पहन के अच्छे तस्वीरें तक सोशल मीडिया पर डाल दें तो मनुवादियों के पेट में दर्द होना शुरू हो जाता है। ये है असली जातिवाद, ये है असली जातिवाद जिसको खत्म नहीं करना चाहते हैं। अगर ये खत्म हो जाएगा तो उनके खेत खलियानों में गुलामी कौन करेगा, उनकी मजदूरी कौन करेगा, उनके गटरों को कौन साफ करेगा। ये मनुवादी लोग नहीं चाहते हैं कि आपके हाथ में कलम आए, ये चाहते हैं कि आप हमेशा गुलामी की जंजीरों में रहें। इसलिए जातीय जनगणना कराना बेहद जरूरी है। मीडिया का दोगलापन देखिए, ललितपुर में सामंतियों ने ओबीसी पटेल के व्यक्ति इंदल पटेल को पेट्रोल डालकर जिंदा जला दिया। जातिवादी मीडिया इनकी जाति नहीं बता रही है, बल्कि उन्हें दबंग बता रही है। सबसे ज्यादा तो इस देश को बर्बाद करने में टीवी अखबार का हाथ है। सरकार बदलने से पहले टीवी अखबार में बैठे पत्रकारों को ठिकाने लगाना बेहद जरूरी है। तो उनके चैनलों को डिमोनेटाइज करना जरूरी है, अनसब्सक्राइब करना जरूरी है। जब तक आप उनकी ऑडियंस बन के अपने ही खिलाफ साजिश को देखते रहेंगे, देखते रहेंगे, उनके व्यूज बढ़ाते रहेंगे, तब तक आपके लिए कोई आवाज़ उठाने वाला नहीं। आज पीडीए का एक विचार बन चुका है, शाक्य सैनी, पटेल, पाल, कुशवाहा, मौर्य आपको एकजुट दिखाई दे रहे हैं। ये एकजुटता पीडीए समाज से आई है। मैं अपने आप से एक सवाल पूछता हूँ, इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी? मुझे एक बात बहुत अच्छे से पता है कि पीडीए क्या इसके लिए आवाज़ उठाएगा। इंद्र पटेल को न्याय देने के लिए सोशल मीडिया पर तमाम लोग जो हैं लंबी चौड़ी पोस्ट लिख रहे हैं कि मजाल है कि योगी सरकार आरोपियों के घर बुलडोजर चला दे। मजाल है कि इन आरोपियों को इनकाउंटर कर दिया जाए। सिर्फ इनकाउंटर होगा मुसलमानों का, दलितों का, पिछड़ों का, आदिवासियों का। समाज में मजबूत करने के लिए दो तीन चीज़ों की बहुत ज़रूरत होती है, ज्ञान और पूंजी। जिसका कब्जा होगा उसकी समूची दुनिया पर कब्जा होगा। मिशेल फूको में पढ़ा जाना चाहिए। वास्तव में पीडीए एकजुट है तो सोचिए किस तरीके से लगातार जाति आधार पर इंद्र पटेल को, इंदल पटेल को जिंदा जला दिया जाता है। गुड्डू ठाकुर ने इंदल पटेल को जिंदा जलाया। मीडिया दबंग लिख रही है, जाति के नाम पर लिखने से डर क्यों रही है? ये है असली जातिवाद। जब देश भर में जातीय जनगणना की मांग हो रही है तब कुछ लोग कहते हैं इस समाज में द्वेष फैला रहे हैं, समाज टूटेगा, जातीय विभेद बढ़ेगा। मैं उनसे पूछना चाहता हूँ, क्या उच्च लोगों का अधिकार है पिछड़ों का शोषण करना? क्या समाज में आज जाति के आधार पर विभेद नहीं? इंदल पटेल को न्याय दो। और सोचिए किस तरीके से उत्तर प्रदेश के ललितपुर में ठाकुर आतंकवादियों ने ओबीसी पटेल के समाज के व्यक्ति इंदल पटेल को पेट्रोल डालकर जला दिया। सोचिए किस तरीके से देश में बर्बरता बढ़ती जा रही है। क्या गुड्डू ठाकुर पर कार्रवाई इसलिए नहीं हो रही कि आरोपी जो ठाकुर जाति से आता है, क्योंकि पिछड़ी जाति का इंदल पटेल है? क्या उत्तर प्रदेश पुलिस अब जाति देखकर अपराधियों पर कार्रवाई करेगी, जातीय देखकर एनकाउंटर करेगी? सोचिए, बीएसपी सुप्रीमो मायावती ने भी उत्तर प्रदेश की लॉ एंड ऑर्डर पर सवाल उठाया है। कांग्रेस पार्टी, भारतीय जनता पार्टी, तमाम सवर्ण सेकुलर लिबरल बनने वाले नेताओं की पोल पट्टी खुल गई है। ललितपुर में जातीय आतंक, ठाकुरों ने ओबीसी इंदल पटेल के घर में घुसकर हमला किया, उस पर पेट्रोल डालकर जिंदा जला दिया। इंदल पटेल ने गांव नोना के गुड्डू ठाकुर के साथ पार्टनरशिप में ईंट का व्यवसाय किया था। व्यवसाय में जो मुनाफा हुआ उसने अपने हिस्से का पैसा देने की बात की तो इंदल इंदल पटेल को गुड्डू ठाकुर ने बोली इस कथित ऊंची जाति वाले गुड्डू ठाकुर ने ईगो को चोट पहुंची जो उन्होंने जिंदा जला दिया। तो सोचिए किस ओर जा रहा है। चंद्रशेखर आजाद ने भी लिखा है कि परिवार का आरोप है कि अरुण सिंह उसके अन्य दो साथी ने गोली मारकर रमेश भारती की हत्या की, लेकिन योगी जी सख्त पुलिस ने सादे पेपर पर अंगूठा लगवाकर उनकी तहरीर बदल दी। अरुण सिंह के नाम एफआईआर करने का आरोपी को बचा लिया गया है। तो ये है उत्तर प्रदेश का सच, ये है उत्तर प्रदेश की हकीकत कि आप अगर किसी विशेष जाति से आते हैं तो आपको बचाया जाएगा, अगर आप S T S C O B C समाज से आते हैं तो आपको पेट्रोल डालकर जलाया भी जाएगा, आपका एनकाउंटर भी होगा, आपको मारा भी जाएगा, आपके घर पर बुलडोजर भी चलाया जाएगा। सोचिए, चंद्रशेखर आज़ाद ने बड़ा ट्वीट किया, उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री yogi_adityanath जी सहजातीय गुंडे आतंक चरम पर पहुंच चुका है। अब सत्ता का संरक्षण प्राप्त सामंतियों ने ललितपुर जिले के नाराहट थाना अंतर्गत पिछड़े वर्ग के कुर्मी जाति के भाई इंदल पटेल के घर में घुसकर जिंदा जला दिया। इंदल पटेल ने गांव में एक पार्टनरशिप पे सोचिए गुड्डू जो कि ठाकुर जाति से आते हैं, उनके साथ पार्टनरशिप पे बिजनेस किया था, अपने हिस्से का पैसा मांगा तो जातिवादी सामंतवादियों ने उसे जिंदा जला दिया। चाहे इंदल पटेल हो या मंगेश यादव, इन सबों पर जिस तरह से अत्याचार हो रहा है, ये सामंतवाद के जिंदा होने के पुख्ता सबूत है। आज इंटरनेट का दौर है, हमें खबरें मिल जाती है। सोचिए पहले का दौर कैसा रहा होगा, सोचिए किस तरीके से जातिवाद की जो जड़ें हैं वो बरसों से इतनी महीन होती जा रही हैं, इतने लोग चालाक होते जा रहे हैं कि लोगों को मजबूर कर देते हैं मरने के लिए। बची कुची कसर इस देश का टीवी अखबार कर देता है। इंदल पटेल हो चाहे किसी भी राज्य की बात करें, दलितों की हालत, पिछड़ों की हालत, मुसलमानों की हालत, अल्पसंख्यकों की हालत बदतर होती जा रही है। न जाने देश के प्रधानमंत्री yogi_adityanath किस मुंह से कहते हैं कि हम विकसित भारत बनाना चाहते हैं, हम देश को विश्व गुरु बनाना चाहते हैं। असल में विश्व गुरु देश में पहले जातिवाद को ख़त्म कीजिए, उसके बाद देश को विश्व गुरु बनाने की कगार पर ले जाने की बात कहिए। इस खबर पर आप लोग अपनी प्रतिक्रिया ज़रूर दीजिए और आपके राज्य में जातिवाद की जो चरम सीमा है वो कितनी है ये भी आप बता सकते हैं। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।